Good morning students, YouTube channel India old age में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम एरण के विष्णु मंदिर और एरण के अभिलेख के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको एरण क्यों प्रसिद्ध है, एरण नामक स्थल के बारे में बताया था। देखिएगा, एरण नामक स्थल है, ये गुप्त काल का एक प्रसिद्ध स्थल है, जहाँ से हमें कई प्रकार के मंदिर, जिनमें विष्णु मंदिर फेमस है, और यहाँ से कई अभिलेख प्राप्त हुए हैं जिनसे हम इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये इतिहास की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल है, जिसके बारे में कई बार एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें। ठीक है, तो पढ़ते हैं एरण का विष्णु मंदिर एवं एरण का अभिलेख। एरण का विष्णु मंदिर मध्य प्रदेश के सागर जिले में एरण नामक स्थान पर गुप्तकाल में विष्णु का एक मंदिर बना था, जो अब ध्वस्त हो चुका है। ठीक है, मंदिर के गर्भगृह का द्वार तथा उसके सामने खड़े दो स्तंभ आज अवशिष्ट हैं, मतलब बचे हुए हैं, टूटे फूटे हैं। एरण से प्राप्त ध्वंसावशेषों में गुप्तकाल के भगवान विष्णु का मंदिर तथा उसके दोनों तरफ वराह तथा नरसिंह का मंदिर प्रमुख हैं। वराह की इतनी बड़ी प्रतिमा भारत में कहीं नहीं है। इसके मुख, पेट, पैर आदि समस्त अंगों में देव प्रतिमाएं उत्कीर्ण की गई हैं। विष्णु मंदिर के सामने सैंतालीस फुट ऊंचा गरुड़ ध्वज खड़ा है। इन अवशेषों के समीप अनेकों अभिलेख भग्न शिला पटों के रूप में पड़े हैं। अब देखिएगा, एरण से प्रमुख अभिलेख मिले हैं जो इस प्रकार से हैं। शकशासक श्रीधर वर्मन का अभिलेख, गुप्त सम्राट समुद्रगुप्त का अभिलेख, गुप्त सम्राट बुधगुप्त का अभिलेख, हूण शासक तोरमाण का अभिलेख, गुप्त सम्राट भानुगुप्त का समकालीन अभिलेख जो गोपराज सती स्तंभ लेख है। एरण का अभिलेख किसका ये देखिएगा। एरण गुप्तकाल में एक महत्वपूर्ण नगर था। यहाँ से गुप्तकाल के अनेक अभिलेख प्राप्त हुए हैं। गुप्त सम्राट समुद्रगुप्त के एक शिलालेख में एरण को एरणिक कहा गया है, एरकिण एरकिण कहा गया है। इस अभिलेख को कनिंघम ने खोजा था। यह वर्तमान में कोलकाता संग्रहालय में सुरक्षित है। यह भग्नावस्था में है, फिर भी जितना बचा हुआ है उसे समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। यहाँ गुप्त सम्राट बुधगुप्त का भी अभिलेख प्राप्त हुआ है। इससे ज्ञात होता है कि पूर्वी मालवा भी उसके साम्राज्य में शामिल था। इसमें कहा गया है कि बुधगुप्त के अधीनता में यमुना और नर्मदा नदी के बीच के प्रदेश में महाराज सुरश्मिचन्द्र शासन कर रहा था। एरण प्रदेश में उसकी अधीनता में मात्र विष्णु शासन कर रहा था।
यह लेख एक स्तंभ पर खुदा हुआ है, जिसे ध्वजा स्तंभ कहते हैं। इसका निर्माण महाराज मातृ विष्णु तथा उसके छोटे भाई धन्यगुप्त ने करवाया था। यह आज भी अपने स्थान पर अक्षुण्ण है। यह स्तंभ तैंतालीस फुट ऊंचा और तेरह फुट वर्गाकार आधार पर खड़ा किया गया है। इसके ऊपर पाँच फुट ऊंची गरुड़ की दोरु दोरुखी मूर्ति है, जिसके पीछे चक्कर का अंकन है। ठीक है, अब देखिएगा सती अभिलेख, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा वीडियो को। एरण से एक अन्य अभिलेख प्राप्त हुआ है जो 510 ईस्वी का है। इसे भानुगुप्त का अभिलेख कहते हैं। यह लेख महाराज भानुगुप्त के अमात्य गोपराज के विषय में, जो उस स्थान पर भानुगुप्त के साथ संभवतः किसी युद्ध में आया था और वीरगति को प्राप्त हुआ था। गोपराज की पत्नी यहाँ सती हो गई थी। इस अभिलेख को एरण का सती अभिलेख भी कहा गया है और ये हमें यह भी बताता है कि प्राचीन काल में सती प्रथा प्रचलित थी गुप्त काल में। ठीक है, एरण से प्राप्त एक वराह मूर्ति के अभिलेख में हूण शासक तोरमाण और उसके प्रथम वर्ष का उल्लेख मिलता है। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने एरण के अभिलेखों और एरण के विष्णु मंदिर के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त की और हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और भी हम आपको आगे इसी प्रकार से इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे, पढ़ाते रहेंगे, तो बने रहें YouTube channel India old age पे।